हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी को एक बार फिर आपके अपने YouTube channel exam elite zone में। आज हम लोग इस वीडियो में सीजीएल 2023 टीयर 1 के मैथ के पेपर को आज हम लोग सॉल्व करने वाले हैं। यह पेपर 20 जुलाई 2023 के थर्ड शिफ्ट का पेपर है। इसके मैथ सेक्शन को आज हम लोग सॉल्व करेंगे। टोटल 25 के 25 सवालों को आज हम लोग इस वीडियो में सॉल्व करेंगे, जानेंगे कैसे कम से कम समय में एग्जाम में हम क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। तो यह सेशन आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं अगर आप एसएससी के किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं या फिर करने वाले हैं। तो वीडियो के अंत तक अवश्य बने रहिएगा। इसमें हम 25 के 25 सवालों को एकदम बेसिक से और शॉर्ट ट्रिक दोनों मेथड से हम बनाने बताए हैं आप लोगों को, और आप लोगों को बेसिक क्लियर नहीं भी है तो भी यह सेशन आपको आसानी से समझ में आएगा। ठीक है, तो इस वीडियो को आप अंत तक बस बने रहिएगा। अगर चैनल पर नए चैनल को बस ही सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इससे पहले हम 20 जुलाई से पहले जितने भी एग्जाम हुए सारे शिफ्ट के सॉल्यूशन का वीडियो हम बना करके चैनल पे अपलोड कर लिए हैं। उसका प्लेलिस्ट भी अवेलेबल है या फिर उसके सभी वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में भी अवेलेबल है, वहां से भी जाकर के आप देख सकते हैं। तो चलिए हम लोग बिना देरी किए हुए पहले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। देखिए हमारा पहला सवाल है, यदि x माइनस वन बटे x का वैल्यू टू रूट टू है और x is greater than one है, x का पावर सिक्स माइनस वन बटे x पावर सिक्स का मान निकालना है। तो देखिए आपको x माइनस x पावर सिक्स निकालना है। सबसे पहले क्या करना पड़ेगा आपको x क्यूब माइनस वन बटे x क्यूब निकालना पड़ेगा। तो x क्यूब माइनस वन बटे एक्स क्यूब ऐसे निकलेगा, इसका होल क्यूब ये कितना हो जाएगा आठ दूनी सोलह root under two minus three a, ये मतलब ये जाएगा आपका कितना माइनस है तो यहाँ पर जाएगा आपका प्लस, ठीक है थ्री ए मतलब three root into two root under तो ये कितना जाएगा आपका twenty two root under two, twenty two root under two किसका वैल्यू आया आपको एक्स क्यूब माइनस वन बटे एक्स क्यूब का वैल्यू आया। हमें क्या निकालना है, अगर हम इसको x power three plus x power three से मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपको x power six minus one बटे एक्स पावर सिक्स आ जाएगा। उसके लिए आपको x power three plus one बटे एक्स पावर थ्री करना पड़ेगा। ठीक है, तो देखिए इसका वैल्यू निकालना है। ठीक है, अगर एक्स क्यूब माइनस वन बटे एक्स का वैल्यू बाईस रूट अंडर टू है, इसका मतलब क्या हो जाएगा, इसका जो वैल्यू आएगा, इसका जो वैल्यू आपका आएगा, इस पूरा का वैल्यू वह क्या होगा, बाईस रूट अंडर टू से डिविजिबल होगा। अगर कोई नंबर बाईस रूट अंडर टू से डिविजिबल है, इसका मतलब क्या होगा, वह ग्यारह से भी डिविजिबल होगा और टू से भी डिविजिबल होगा। सभी ऑप्शन को चेक करने पर क्या होगा, सभी ऑप्शन क्या है, टू से डिविजिबल है। अब चेक करना है हम लोगों को ग्यारह से कौन सा ऑप्शन डिविजिबल है। देखिए फर्स्ट ऑप्शन को चेक करेंगे, देखिए तीन दो पांच माइनस सात करेंगे, मतलब ये क्या हो जाएगा, इलेवन से डिविजिबल नहीं है। सेकंड ऑप्शन को चेक कीजिए, चार माइनस दो करेंगे तो इलेवन से डिविजिबल नहीं है। फोर्थ ऑप्शन को चेक करेंगे, ग्यारह माइनस आठ, क्या इलेवन से डिविजिबल नहीं है। ऑप्शन तीन को देखेंगे, छह प्लस तीन नौ माइनस नौ मतलब जीरो, ये क्या जाएगा आपका इलेवन से डिविजिबल है। ऑप्शन नंबर तीन आपका करेक्ट होगा। सिर्फ एक्स क्यूब माइनस वन बटे एक्स क्यूब ला करके ही इस सवाल को आप आंसर एग्जाम में मार्क कर सकते हैं। बिना कुछ किए हुए इस तरह के सवालों का ऑप्शन से भी सॉल्व कर सकते हैं। चलिए अब अगला सवाल को हम लोग देखते हैं। Two by three of tan square sixty, देखिए सबका वैल्यू आपको पुट करना है और आपका इसका आंसर निकल जाएगा। देखिए two into three tan root tan sixty value कितना होता है, root under three, root under three का होल स्क्वायर करेंगे कितना हो जाएगा three plus three into cos thirty की वैल्यू कितना होता है रूट अंडर थ्री बट्टे टू, उसका होल स्क्वायर करेंगे कितना हो जाएगा थ्री बट्टे फोर माइनस टू देखिए सेक थर्टी क्या होगा, इसका जस्ट अपोजिट, मतलब ये कितना हो जाएगा चार बट्टे तीन माइनस थ्री बट्टे फोर, और ये कितना होता है टेन सिक्सटी का वैल्यू, कॉट सिक्सटी वैल्यू कितना होता है वन बट्टे रूट अंडर थ्री, मतलब इसका होल स्क्वायर करेंगे तो वन बट्टे थ्री आपका आ जाएगा। तो देखिए ये आपका हो जाएगा तीन से तीन कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पर ये तीन से तीन कैंसिल हो जाएगा। अब देखिए ये हो जाएगा आपका दो प्लस नौ बट्टे चार माइनस आठ बट्टे तीन माइनस एक बट्टे चार। देखिए माइनस एक बट्टे चार और ये क्या है नौ बट्टे चार, ये कितना होगा आठ बट्टे चार, आठ बट्टे चार का वैल्यू कितना हो जाएगा दो, मतलब दो प्लस दो ये कितना हो जाएगा चार माइनस, देखिए अब ये इसको ऐसे कर लीजिए, एलसीएम ले लीजिए कितना होगा बारह माइनस बारह चार चार बारह माइनस चार बट्टे तीन, चार बट्टे तीन वैल्यू कितना होगा one point one three, option number दो आपका करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर थ्री को देखेंगे, कहा गया है पांच कंपनी एक्स वाई जेड की मांग और उत्पादन को दर्शाया गया है बार ग्राफ में। इस बार ग्राफ को देख करके आपको क्वेश्चन का आंसर देना है। यदि कंपनी एक्स के उत्पादन का के प्रतिशत, देखिए कंपनी एक्स कहाँ है तो कंपनी आपका एक्स ये है, इसका उत्पादन मतलब प्रोडक्शन 800 है, 800 का अगर के परसेंट तो के बट्टे हंड्रेड is equal to W के मांग के बराबर है, तो डब्ल्यू का मांग कितना है तो ये कितना है, ये तो प्रोडक्शन हो गया, डिमांड कितना है 400, तो ये है यानी 400 के बराबर है। तो आपको निकालना है के का कितना प्रतिशत है, ये कितना जाएगा आपका चार दूनी, सॉरी ये जाएगा आपका एक कैंसिल जाएगा, मतलब एट के इज इक्वल टू आपका हो जाएगा 400, मतलब आपको पचास पाँच माने पचास परसेंट के का वैल्यू आपका आ जाएगा। ऑप्शन नंबर दो करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर चार को देखेंगे, चार में कहा गया है सुप्रजा और कौशल्या एक काम को 30 दिन और 20 दिन में पूरा कर सकती है। यदि किसी काम को शुरुआत सुप्रजा से होती है और उसके बाद बारी बारी से एक दिन बाद एक दिन काम करती है तो 75% काम कितने दिन में पूरे होंगे। देखिए सुप्रजा को हम एस लिखते हैं, ये काम को 30 दिन में करती है, जबकि कौशल्या को हम के लिखते हैं, ये काम को 20 दिन में करती है। इस दोनों का हम लोग लेंगे एलसीएम, एलसीएम कितना हो जाएगा आपका 60। सुप्रजा की क्षमता कितना हो जाएगा साठ बट्टे तीस मतलब दो, कौशल्या का क्षमता कितना हो जाएगा साठ बट्टे बीस मतलब तीन। ठीक है, अब देखिए इसके जो काम हमारा मान लेते हैं अगर 75 यूनिट है, सॉरी 60 यूनिट है, इसका 75% ही काम को करना है, तो ये कितना होगा तीन बट्टे चार काम को करना है, मतलब 45 यूनिट काम को करना है। तो देखिए पहले क्या होगा, सुप्रजा फर्स्ट डे आएगा, फिर सेकंड दिन क्या होगा कौशल्या आएगा, ये क्या हो जाएगा आपका दो दिन का काम हुआ, मतलब पांच यूनिट क्या हो जाएगा दो दिन का काम है। हमारे पास काम कितना है पैंतालीस यूनिट, मतलब नौ से इधर मल्टीप्लाई कीजिए, नौ से इधर मल्टीप्लाई कीजिए, मतलब पैंतालीस यूनिट काम हमारा अट्ठारह दिन में कंप्लीट हो जाएगा। ऑप्शन नंबर चार आपका करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर पांच में देखिए तीन भुजाएं, त्रिभुज की तीन भुजाएं बारह सत, बारह सत्रह और एक्स इकाई की है, निम्नलिखित कौन सा विकल्प सही है। देखिए जब कभी भी त्रिभुज की तीन भुजाएं दिए हुए हो तो तीन भुजाओं में क्या होगा, दो भुजाओं का सम, अगर ए बी सी तीन भुजाएं हैं तो दो भुजाओं का सम क्या होगा, यानी ए प्लस बी अगर मान लेते हैं तो हमेशा क्या होगा थर्ड साइड से बड़ा होगा, और ए माइनस बी हमेशा क्या होगा थर्ड साइड से छोटा होगा। इस तरह का ये मतलब थ्योरम है, इसको आप ध्यान रखेंगे। तो देखिए बारह प्लस सत्रह कितना हो जाएगा उनतीस, उनतीस क्या होगा एक्स से एक्स से क्या होगा, ये बड़ा होगा, मतलब ऐसे बोल सकते हैं एक्स क्या होगा, उनतीस से छोटा होगा, और क्या होगा, दोनों का डिफरेंस से क्या होगा, एक्स बड़ा होगा, मतलब पाँच से क्या होगा, एक्स बड़ा होगा, जो कि ऑप्शन नंबर दो में दिया हुआ है। ऑप्शन नंबर दो आपका करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर छह को देखेंगे। छह में कहा गया एक पुलिसकर्मी एक चोर को 200 मीटर की दूरी से देखता है। पुलिसकर्मी की नजर पड़ते ही चोर भागने लगता है और पुलिसकर्मी उसका पीछा करता है। चोर और पुलिसकर्मी का स्पीड दिया हुआ है 10 किलोमीटर प्रति घंटा और 11 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से दौड़ती है। पुलिसकर्मी द्वारा पीछा करना शुरू करने के छह मिनट बाद उसके छह मिनट के बाद उनके बीच की दूरी आपको निकालना है। तो देखिए आप दोनों के बीच जो जो इक्विवेलेंट स्पीड कितना हो जाएगा आपका, एक किलोमीटर प्रति घंटा, मतलब ग्यारह माइनस दस, मतलब एक किलोमीटर प्रति घंटा। इसको हम मीटर प्रति सेकंड में अगर कन्वर्ट कर लें या फिर तो ये कितना जाएगा आपका, एक किलोमीटर को हम पांच बट्टे अट्ठारह इसे बोल सकते हैं। दोनों का जो स्पीड इक्विवेलेंट स्पीड है पांच बट्टे अट्ठारह मीटर प्रति सेकंड है। अब देखना है कि छह मिनट में कितनी दूरी तय करेगा ये लोग, तो छह मिनट में कितना जाएगा, इसको आप एक बट्टे क्या लिख सकते हैं, इसको मिनट को सेकंड में कन्वर्ट करना है तो सेकंड में छह बट्टे इसको साठ से मल्टीप्लाई कर दीजिए, ठीक। तो ये आपका आ जाएगा, मतलब आपको इतना जो है इसका मीटर, ये दोनों क्या होगा इतना मिनट में तय किया। हमारे पास मीटर कितना है तो 200 मीटर का है, ठीक है। तो आप यहाँ से आप निकाल लेंगे, देखिए डिवाइड करेंगे तो हमारा आ जाएगा यहाँ से छह त्रिक अठारह और बीस तिया कितना जाएगा साठ, ये कितना जाएगा एक सौ। तो दोनों क्या हुआ एक सौ मीटर डिस्टेंस छह मिनट में कवर कर लिया, लेकिन दोनों के बीच का गैप कितने का है तो 200, तो कितना का गैप बच गया, तो क्या उनके बीच की दूरी क्या होगी, उनके बीच की दूरी कितना रह गया वो निकालना है आपको। तो दो सौ माइनस एक सौ कर लेंगे तो आपको एक सौ मीटर की दूरी रह गई है छह मिनट के बाद, ठीक है। इस तरह से क्वेश्चन नंबर छह कंप्लीट हुआ। क्वेश्चन नंबर सात को देखिए, ट्रिगोनोमेट्रिक है, साइन माइनस फोर हंड्रेड फाइव का मान निकालना है। देखिए जब कभी भी साइन के एंगल में निगेटिव होता है तो निगेटिव आ जाता है आपको बाहर, ये चीज क्लियर है। तो देखिए माइनस साइन, इसको लिख सकते हैं हम लोग three hundred sixty degree, three hundred sixty degree plus forty five degree. देखिए three hundred sixty degree plus forty five कौन से क्वाड्रेंट में जाएगा, फर्स्ट क्वाड्रेंट में। फर्स्ट क्वाड्रेंट में हमेशा क्या होता है, सभी ट्रिगोनोमेट्रिक फंक्शन पॉजिटिव होते हैं। साइन 360 प्लस 45 कितना हो जाएगा, साइन 45। साइन 45 वैल्यू पता ही है आपको कितना होता है, वन बट्टे रूट अंडर टू, माइनस पहले से लगा हुआ था तो माइनस रहेगा ही, मतलब माइनस वन बट्टे root under two. Option number चार आपका करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर आठ में देखेंगे, आठ में कहा गया बिंदु क्यू से एक वृत्त पर स्पर्श रेखा की लंबाई बीस मीटर है। देखिए एक तो है आपका ट्रायंगल, बिंदु क्यू से एक स्पर्श रेखा की लंबाई और क्या क्यू केंद्र से 25 मीटर, देखिए क्यू कोई बाहर में पॉइंट है और क्यू जो है केंद्र है, यहाँ पर केंद्र से क्या है 25 मीटर की दूरी पे है। ये स्पर्श रेखा की लंबाई कितना है आपको 20। तो वृत्त की त्रिज्या निकालना, ये पता है आपको ये क्या है, एक समकोण बन रहा है, समकोण बन रहा है तो ये एक क्या होगा राइट एंगल ट्रायंगल है, मतलब ये क्या हैगा तो आपको निकालना है यहाँ से बेस का वैल्यू निकालना है। हाइपोटेनस हो गया, ये क्या हो गया परपेंडिकुलर हो गया, बेस निकाल लीजिए, मतलब 25 का स्क्वायर माइनस बीस का स्क्वायर रूट में रहेगा, मतलब ये, या फिर पांच बीस पच्चीस क्या होता है ट्रिपलेट, सॉरी पंद्रह बीस पच्चीस क्या होता है आपका ट्रिपलेट होता है, मतलब ऐसे भी निकाल सकते हैं। तो पच्चीस का स्क्वायर माइनस बीस का स्क्वायर, ठीक है, यही निकालना है आपको, ये तो आपको निकाल लीजिए। तो ये कितना हो जाएगा पैंतालीस इंटू पाँच मतलब दो सौ पच्चीस, दो सौ पच्चीस को रूट से निकालेंगे कितना हो जाएगा पच्चीस, सॉरी पंद्रह। ऑप्शन नंबर वन आपका करेक्ट हुआ। क्वेश्चन नंबर नौ में दिया गया है पी क्यू को 400 मीटर की दूरी की दौड़ में दो सेकंड की शुरुआत देता है। देखिए पी है और एक क्यू है, 400 मीटर की दौड़ है और जो उसको क्या है पी जो है क्यू को दो सेकंड की एक्स्ट्रा टाइम देता है कि पहले वो दो सेकंड तक दौड़ता है, उसके बाद क्यू सॉरी पी स्टार्ट दौड़ना करता है, लेकिन दोनों एक ही समय में दौड़ पूरा करते हैं। तो क्यू की चाल अगर दो मीटर प्रति सेकंड है तो पी द्वारा दौड़ पूरा करने में लिया गया समय आपको ज्ञात करना है। तो देखिए 400 मीटर का ट्रैक है, अगर यहाँ से मान लेते हैं ए है और बी है, तो बताइए क्यू को कितना समय लगेगा पूरा करने में। तो क्यू की चाल अगर दो मीटर प्रति सेकंड है और 400 मीटर का है तो कितना सेकंड लगेगा, तो आपका हो जाएगा ये कितना 200 सेकंड में क्या हो जाएगा क्यू डिस्टेंस पूरा कवर कर लेगा। देखिए स्टार्टिंग में क्या कहा गया है, पी अगर क्यू को 200 सेकंड लगा है तो पी को कितना लगेगा, क्योंकि क्या है आप ये जो है दो सेकंड एक्स्ट्रा ये क्या है क्यू, क्यू को देता है, मतलब पी से दो सेकंड कम दौड़ा होगा, क्यू से क्या होगा पी दो सेकंड कम दौड़ा होगा, मतलब दो सेकंड में से माइनस कर लेंगे, मतलब 198 सेकंड में क्या होगा पी अपने जो दौड़ है उसको पूरा करेगा। तो ऑप्शन नंबर ए आपका क्या होगा करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर दस में कहा गया है ए और बी एक साथ काम करते हुए एक काम को आठ दिन में पूरा करता है, जबकि बी अकेला उसे चौबीस दिन में पूरा करता है। तो ए अकेला उस काम को कितने दिन में करेगा। सिंपल है, बेसिक है, इस बेसिस से आपको सॉल्व करना है। देखिए बी अकेला इसको चौबीस दिन में करता है, आपको एलसीएम ए हो जाएगा कितना चौबीस, इसकी क्षमता हो जाएगी तीन, इसकी क्षमता हो जाएगी एक, एक की क्षमता कितनी हो जाएगी दो, तो दो क्षमता है, टोटल काम चौबीस है, तो कितना दिन में पूरा होगा चौबीस बट्टे दो, ऑप्शन नंबर दो करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर इलेवन को देखेंगे, पी और क्यू एक कार्य को चौबीस दिन में पूरा कर सकता है। देखिए पी और क्यू एक काम को चौबीस दिन में पूरा कर सकता है, क्यू और आर काम को तीस दिन में पूरा कर सकता है, पी और आर काम को चालीस दिन में पूरा कर सकता है। इतना क्लियर है, ठीक है। आगे कहा गया है एक्स जो है पी से चार गुना कुशल है, वाई जो है सबसे पहले हमको पी क्यू आर की कुशलता निकालनी पड़ेगी, ठीक है। तो देखिए सभी का एलसीएम कितना हो जाएगा आपका एक सौ बीस हो जाएगा एलसीएम, एक सौ बीस एलसीएम होगा तो पी क्यू की क्षमता कितनी हो जाएगी चौबीस पाँच एक सौ बीस, इसकी क्षमता कितनी हो जाएगी चार, और इसकी क्षमता कितनी हो जाएगी तीन, तो P plus Q plus R की क्षमता कितनी हो जाएगी नौ तीन बारह, मतलब इसको दो से डिवाइड कर देंगे कितना हो जाएगा छह यूनिट क्या होगा P plus Q plus R की क्षमता होगी। अब हम कहते हैं पी की क्षमता कितनी होगी, तो पी की क्षमता कितनी होगी, अगर इसमें से अगर क्यू प्लस आर की क्षमता कितना है चार और तीनों का क्षमता है छह, तो पी की क्षमता कितनी हो जाएगी दो। इसी तरह से क्यू की क्षमता कितनी हो जाएगी, क्यू की क्षमता हो जाएगी, आप इसको माइनस कर लेंगे तो ये जाएगा तीन, और आर की क्षमता कितनी हो जाएगी, इसको माइनस कर लीजिए, इसमें से तो कितना हो जाएगा एक, ठीक है। आगे देखिए, आगे कहा गया है आपको एक्स जो है पी से चार गुना कुशल है, मतलब एक्स की क्षमता कितनी हो जाएगी आठ यूनिट, ठीक। वाई क्या है क्यू से आधा कुशल है, क्यू की क्षमता कितनी है तीन, तो वाई की क्षमता कितनी हो जाएगी वन पॉइंट फाइव, और आर की क्षमता कितनी हो जाएगी सॉरी जेड की क्षमता कितनी हो जाएगी, जेड की क्षमता जो हो जाएगी आपको, कहा जेड जो है आर से 2.5 गुना ज्यादा कुशल है, मतलब आर की क्षमता 1 है, जेड की क्षमता कितनी हो जाएगी 2.5। तो आगे कहा गया एक्स वाई जेड एक साथ कार्य करते हैं तो समान कार्य को पूरा करने में कितने दिन लगेंगे। अब देख लीजिए तीनों की क्षमता कितनी हो जाएगी। देखिए 8 यूनिट और ये कितना जाएगा 4 यूनिट, तो कितना जाएगा ये 12 unit. X plus Y plus Z की क्षमता कितनी हो जाएगी 12 यूनिट हो जाएगी। अगर टोटल काम हमारा 120 यूनिट है तो कितना दिन में कंप्लीट करेगा, एक सौ बीस बटे बारह मतलब 10 दिन में कंप्लीट करेगा। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था, सबसे बेस्ट सवाल यही था, बाकी सब तो हलवा सवाल है। इस सवाल को आप ऐसे सॉल्व कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं आपको समझ में आ रहा है, वीडियो को समझ में आ रहा है तो वीडियो को लाइक कर दिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और प्यारा सा कमेंट भी कर दीजिए। चलिए अगला सवाल देखते हैं। ओ केंद्र वाले एक वृत्त में पी ए और पी बी एक बाह्य स्पर्श बिंदु, बाह्य बिंदु पी से क्रमशः ए और बी पर स्पर्श रेखाएं हैं। यदि देखिए पहले तुम ट्रायंगल बनाते हैं, सॉरी सर्कल बनाते हैं, सर्कल दो स्पर्श रेखा है इस तरह से, ठीक है। देखिए एक ए है और ये क्या है बी है और पी क्या है बाहरी बिंदु है, ठीक है। अब कहा गया है यदि angle A P B, A P B ये आपको दिया हुआ है 24 डिग्री, ये 24 डिग्री है तो निकालना है आपको, सेंटर ओ है तो ए ओ बी का वैल्यू मतलब ए ओ बी ये आपको निकालने हैं, ठीक है। ये आपको क्या होगा वो निकालने हैं। देखिए ये चतुर्भुज बन रहा है A O B P, A O B P चतुर्भुज बन रहा है। देखिए ये एंगल और ये एंगल पता है क्या होगा 90 90 डिग्री होगा, ये 90 तो ये भी 90, पता है चारों एंगल का सम कितना होता है 360। देखिए तो 180 180 ये हो गया, तो 360 माइनस 180 माइनस 24, 180 माइनस 24, तो हमारा एंगल ए ओ बी आ जाएगा, मतलब ये हो जाएगा 180, फिर 180 में से 24 माइनस करेंगे तो 156, ऑप्शन नंबर 2 आपका करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर 13 को देखेंगे, कहा गया है 2019 में उत्पाद ए की बिक्री और उत्पाद ई की बिक्री का लगभग अनुपात क्या है। देखिए सेल्स ऑफ द फाइव जो है कंपनी दिया है A B C D E, उसका सेल्स का जो 2019 में कितना कितना हुआ उसका डंडा आरेख में दिया हुआ है, ठीक है। तो ए का देखिए 20 यूनिट है, तो ए की बिक्री 20 यूनिट, 20 यूनिट और उत्पादन ई की बिक्री का अनुपात, उत्पादन बी का कितना है, सॉरी ई कितना है 40, दोनों का अनुपात आपको निकालना है, मतलब एक अनुपात दो, आप आंसर ऑप्शन नंबर 3 आपका करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर 14 को देखेंगे, कहा गया है निम्नलिखित का मान ज्ञात करना है, सिंप्लीफिकेशन है। देखिए सबसे पहले हम लोग ब्रैकेट को सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो ये होगा 325, पहले देखिए हम ब्रैकेट को सॉल्व करेंगे कितना हो जाएगा ये आपका 60 माइनस मतलब तिरासी माइनस साठ कितना हो जाएगा आपका तेईस, तिरासी माइनस साठ करेंगे तो हो जाएगा आपका तेईस, और ये कितना हो जाएगा इक्यासी, इक्यासी प्लस तेईस एक सौ चार, एक सौ चार, एक सौ पचास में से चार करेंगे कितना हो जाएगा आपका फोर्टी सिक्स, फोर्टी सिक्स इसको डिवाइड कर लेंगे, मतलब टू फिफ्टी सिक्स को टू सेवन सिक्स को अगर फोर्टी सिक्स से डिवाइड करेंगे कितना हो जाएगा आपका छह बार में कट जाएगा छह, मतलब तीन सौ पच्चीस प्लस छह कितना होगा तीन सौ इकतीस। इस तरह से आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर पंद्रह में कहा गया एक शंकु की तिर्यक ऊंचाई दिया है, त्रिज्या दिया हुआ है, शंकु का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालना है। संपूर्ण क्षेत्रफल क्या होता है, pi r into L plus R. Simple है, इसको आप सॉल्व कीजिए। पता है आपको पाई का वैल्यू दे दिया है, निकालना यूज करना है थ्री पॉइंट वन फोर। आपके हिसाब से एग्जाम में जो सुटेबल है वो आप यूज कर सकते हैं, बाईस बटे सात हो या फिर थ्री पॉइंट वन फोर हो, कुछ भी यूज कर सकते हैं। रेडियस आपका दिया है छः इंटू दोनों का सम सोलह। देखिए three point one four into ninety six कीजिए, देखिए तो नाइन्टी सिक्स को मल्टीप्लाई करना है थ्री पॉइंट वन फोर से, तो देखिए इसको लिखिए हंड्रेड से पहले मल्टीप्लाई कीजिए कितना होगा तीन सौ चौदह, फिर माइनस कीजिए थ्री पॉइंट वन फोर को फोर से मल्टीप्लाई करेंगे कितना होगा ट्वेल्व पॉइंट फाइव सिक्स। अब देखिए थ्री पॉइंट वन, तीन सौ चौदह में से बारह माइनस करेंगे कितना होगा तीन सौ दो, तीन सौ दो में से छप्पन को आप माइनस कीजिए कितना होगा तीन सौ एक पॉइंट फोर फोर। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सोलह देखिए, बहुत ही बेसिक सवाल है। देखिए y प्लस वन बट्टे वाई का वैल्यू आप निकालेंगे कितना होगा सात बट्टे दो। आपको निकालना कितना है वाई स्क्वायर प्लस वन बट्टे वाई स्क्वायर का वैल्यू, तो ये कितना हो जाएगा सात बट्टे दो का होल स्क्वायर और माइनस दो, मतलब उनचास बट्टे चार माइनस दो, मतलब उनचास बट उनचास माइनस आठ बट्टे चार, सॉरी चार होगा, स्क्वायर करेंगे तो ये इकतालीस बट्टे चार आपका करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर सत्रह को देखेंगे, सत्रह में कहा गया है पचास दर्जन केले का मूल्य चौबीस सौ है, प्रति केले का परिवहन लागत जीरो पॉइंट टू फाइव है, एक जोड़ी केले का मूल्य मतलब दो केले का मूल्य दिया है दस रुपया है, तो लाभ प्रतिशत आपको निकालना है। देखिए आप ये क्या है, आपको पचास दर्जन का मतलब कितना होगा पचास इंटू बारह, इतना केले का मूल्य कितना है चौबीस सौ। ठीक, ये आपका हो जाएगा कैंसिल हो जाएगा एक सौ, देखिए चौबीस सौ तो बारह दूनी चौबीस, मतलब एक केले का का मूल्य कितना हो जाएगा आपका चार रुपया। एक केले का मूल्य आपका हो जाएगा कितना चार रुपया। ठीक है, सही से काटे हैं हम लोग, बारह दूनी चौबीस, ठीक है जीरो चार चार रुपया। अब देखिए एक केले का परिवहन जो है पच्चीस जीरो पॉइंट टू फाइव मतलब पच्चीस पैसा है। ऐसे हम बोल सकते हैं चार केले का मूल्य सोलह रुपया है और चार केले का लागत मूल्य कितना हो जाएगा एक रुपया, मतलब चार केले का क्रय मूल्य कितना हो जाएगा आपका सत्रह रुपया। ये क्लियर है। देखिए आगे कहा गया एक जो जोड़ी केले को मतलब दो केले को हम दस रुपया में बेचते हैं तो चार केले को हम कितना रुपया बेचेंगे बीस रुपया में। तो पूछा गया है लाभ प्रतिशत कितना हो, सत्तर रुपये के सामान को हम बीस रुपया में बेचते हैं तो तीन बत्ते कितना हो जाएगा सत्रह पर तीन बटे सत्रह इंटू हंड्रेड, तो इतना का लाभ हुआ। ठीक है, अब इसको काट लेना है हम लोगों को, आंसर आ जाएगा। ठीक है, देखिए तेरह सत्रह एकम सत्रह बचेगा तेरह एक सौ तीस, सत्रह सात एक सौ उन्नीस, सत्रह पॉइंट समथिंग आएगा। ऑप्शन नंबर एक में दिया है, ऑप्शन नंबर एक आपका करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर अठारह में देखिए A plus B plus C दिया है seven, A plus B plus A B plus B C plus C A का वैल्यू दिया है, A plus A B C का वैल्यू दिया है, A Q plus A Q plus B Q plus C Q का वैल्यू आपको निकालना है। देखिए आपको A Q plus B Q plus C Q का वैल्यू निकालने के देखिए आप ये देखिए A Q plus B Q plus C Q minus three A B का वैल्यू क्या होता है A plus B plus C into A plus B plus C का whole square minus three into A B plus B C plus C A. ठीक है, इतना क्लियर है, ये चीज आपको ध्यान में होना चाहिए। देखिए तो हमें निकालना सिर्फ A cube plus B cube plus C cube, इसको हम ले जाके उधर उधर जाकर के ऐड कर देंगे। सभी का वैल्यू दिया है, पुट कर लेंगे। A plus B plus C का वैल्यू दिया है seven into A plus B plus C का होल स्क्वायर कितना हो जाएगा उनचास माइनस कितना हो जाएगा तैंतीस प्लस का यानी three A B C plus का थ्री करेंगे, थ्री माइनस में दिया तो हो जाएगा कितना माइनस थ्री। ठीक है, ये कितना हो जाएगा आपका सोलह, सोलह को सात से मल्टीप्लाई करेंगे कितना होगा एक सौ बारह, एक सौ बारह में से तीन को माइनस कर लेंगे कितना हो जाएगा आपका एक सौ नौ। ऑप्शन नंबर चार आपका करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस को देखेंगे। उन्नीस में कहा गया ए और बी एक परियोजना को नौ दिन में पूरा कर सकता है। देखिए सिंपल है, समय और कार्य का सवाल है। ए प्लस बी किसी काम को नौ दिन में, बी प्लस सी काम को बारह दिन में और सी प्लस ए काम को अट्ठारह दिन में पूरा करता है, तो ए बी सी मिलकर के काम को कितने दिन में करेगा। सिंपल है, इसका एलसीएम ले लीजिए। एलसीएम कितना हो जाएगा आपका छत्तीस, ए और बी की क्षमता कितना होगा छत्तीस बटे नौ मतलब चार, बी प्लस सी की क्षमता कितना हो जाएगा छत्तीस बटे बारह तीन और सी प्लस ए की क्षमता कितना हो जाएगा दो। तो A plus B plus C की क्षमता कितनी हो जाएगी चार तीन सात, सात प्लस दो नौ, नौ बटे दो का हो जाएगा A plus B plus C की क्षमता। तो पूरे काम को करने में कितना समय लगेगा यही निकालना है। नौ चौका छह चार दूनी आठ, मतलब ऑप्शन नंबर दो आपका करेक्ट होगा। बेसिक सवाल था, बेसिक से सॉल्व कीजिए, आंसर आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर बीस देखेंगे, कहा गया स्क्वायर ऑफ 72 इज, मतलब square of 72 is equal to the product of 216 and number x, find the number. मान लेते हैं नंबर एक्स है, अब इसको आप सॉल्व कर लीजिए। तो आप देखिए सॉल्व करेंगे, देखिए तीन से कट जाएगा आपका तीन बार में, ये तीन जाएगा तो कितना हो जाएगा चौबीस या बहत्तर, ऑप्शन नंबर एक करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर इक्कीस में सिंप्लीफिकेशन एट प्लस इस ब्रैकेट को सॉल्व कीजिए, एट माइनस कितना हो जाएगा ट्वेल्व माइनस ये कितना होगा माइनस प्लस सत्रह, सिंपल ही कितना होगा पाँच प्लस आठ तेरह। देखिए देखिए क्वेश्चन नंबर बाईस को कहा गया है एक व्यक्ति बारह हजार तीन सौ की कुल राशि प्राप्त करने के लिए पाँच प्रतिशत की वार्षिक सालाना ब्याज पर अंठानवे सौ चालीस का निवेश करता है, उसे राशि का निवेश करने निवेश कितने वर्षों के लिए करना होगा। देखिए अंठानवे सौ चालीस से इसको प्राप्त करना है कितना, तो बारह हजार तीन सौ, तो कितना इनको इंटरेस्ट चाहिए, इंटरेस्ट मिल जाएगा आप इनका दस हजार के लिए, मतलब हो जाएगा आपका एक सौ साठ ये और प्लस ये हो जाएगा आपका ए दो हजार तेईस सौ, तो ये हो जाएगा आपका चौबीस सौ साठ। इंटरेस्ट के रूप में इनको मिलेगा चौबीस सौ साठ। कितने परसेंट कितने परसेंट हो जाएगा चौबीस सौ साठ अंठानवे सौ का, तो अंठानवे सौ चालीस इंटू टाइम निकालना है हमें, इंटरेस्ट दिया हुआ है, ये आपको दिया हुआ है हंड्रेड इक्वल टू कितना है चौबीस सौ साठ लाना है। ठीक है, वैल्यू आपको निकालना है। देखिए चौबीस को आप काट लेते हैं, चौबीस चौका, देखिए जीरो जीरो कैंसिल, दो सौ चार टाइम में ये कट जाएगा चार टाइम में, तो इधर कितना बीस पाँच छः सौ, मतलब इधर एक हो जाएगा तो टी वैल्यू कितना हो जाएगा पाँच वर्ष। सिंपल था, ऑप्शन नंबर चार आपका करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर तेईस में दिया गया है एक वस्तु के मूल्य में आर प्रतिशत की वृद्धि की जाती है, बाद में इस नए मूल्य में आर प्रतिशत की कमी की जाती है, अब नवीनतम मूल्य का एक रुपया होती है, तो आरंभिक मूल्य ज्ञात करना। मान लेते हैं आरंभिक मूल्य कितना था एक्स रुपीज, उसमें क्या है आर परसेंट की वृद्धि मतलब अगर आर तो हंड्रेड प्लस आर बट्टे हंड्रेड नया मूल्य हो जाएगा, लेकिन क्या है फिर आर परसेंट की कमी कर दी जाती है, मतलब फिर कितना हो जाएगा हंड्रेड माइनस आर बट्टे हंड्रेड इज इक्वल टू नया मूल्य कितना जाता है एक रुपया, एक कर देंगे, एक्स का वैल्यू निकालना है, देखिए A plus B into A minus B हो जाएगा, ये जाएगा ऊपर में मतलब कितना एक सौ इंटू एक सौ कितना हो जाएगा एक पे चार जीरो डिवाइडेड बाई कितना हो जाएगा आपको A square minus B square, मतलब एक सौ का स्क्वायर करेंगे तो एक सौ पे चार को जीरो माइनस आर स्क्वायर, ठीक है। तो ये किसमें है, तो ऑप्शन नंबर तीन में दिया है, ऑप्शन नंबर तीन आपका करेक्ट होगा, एक्स का वैल्यू आ जाएगा। सेकंड लास्ट सवाल को देखेंगे, ट्रिगोनोमेट्री का है, कहा गया थीटा के सभी वास्तविक मान के लिए साइन का power twelve theta plus cos power twenty theta का अधिकतम मान क्या होगा। देखिए जब sine n theta plus cos n theta होगा, इसका अधिकतम मान थीटा का वैल्यू जीरो या फिर नाइन्टी पुट करने पे होता है। तो यहाँ पर जीरो या फिर नाइन्टी पुट कर लीजिए तो क्या आ जाएगा आंसर आपका ऑप्शन नंबर तीन, एक आ जाएगा। आखिरी सवाल है क्वेश्चन नंबर पच्चीस, कहा गया है एक रिटेलर बिरानवे हजार की अंकित मूल्य पर मूल्य के एक एयर कंडीशनर को बेचने के लिए तीस प्रतिशत की छूट की घोषणा करता है। एयर कंडीशनर का क्रय मूल्य अंकित मूल्य से सत्रह प्रतिशत कम है। देखिए पहले हम मान लेते हैं अंकित मूल्य, हम कुछ मान लेते हैं, इसको हम भूल जाते हैं बयानवे सौ रुपया का, ठीक है, अंकित मूल्य को हम मान लेते हैं एक सौ रुपया, ठीक। तो इसका जो है कॉस्ट प्राइस कितना हो जाएगा, जो अंकित मूल्य से सत्तर प्रतिशत कम है, तो मतलब कॉस्ट प्राइस कितना हो जाएगा तीस रुपया, सिंपल है। अब कहा गया है इस पे तीस परसेंट की छूट देती है। आगे कहा गया यदि खरीदार खुदरा विक्रेता के स्टोर का अपना सदस्यता कार्ड प्रस्तुत करता है तो वह बीस प्रतिशत की अतिरिक्त छूट मिलता है। तो एक्स्ट्रा छूट जो मिलता है, देखिए पहले तो हम एक तो तीस परसेंट का छूट मिल रहा है तो कितना जाएगा सत्तर रुपया, सत्तर में भी क्या होगा बीस प्रतिशत की एक्स्ट्रा छूट मिलता है, कब, जब वह सदस्यता कार्ड प्रस्तुत करता है। तो एस पी वन मान लेते हैं, इसमें भी क्या होगा बीस परसेंट का छूट मिलता है, कितना बेचेगा इसको छप्पन रुपया में बेचेगा। आगे कहा गया सवाल में सदस्यता कार्ड योजना के साथ खुदरा विक्रेता का लाभ, तो खुदरा विक्रेता का लाभ कितना होगा सदस्यता कार्ड के साथ कितना रुपया का होगा, तो ये मात्र होगा इसका छब्बीस रुपया का। सदस्यता का लाभ और सदस्यता कार्ड योजना के बिना खुदरा विक्रेता के लाभ का कितना प्रतिशत है। तो देखिए जिसके पास अगर सदस्यता कार्ड सत्तर रुपया में बेचेगा मतलब कितना रुपया का प्रॉफिट होगा, तो चालीस रुपया का प्रॉफिट होगा। तो ये कहा गया है कितना प्रतिशत का लाभ है वही आपको निकालना है, सिंपल है। अब काट लीजिए कितना जाएगा आपको, दो से ही कटेगा तेरह, ये कटेगा पाँच, मतलब तेरह इंटू पाँच मतलब पैंसठ प्रतिशत की आंसर आ जाएगा। समझ गए होंगे। देखिए लास्ट लाइन में कहे, कहा गया है क्या, सदस्यता कार्ड योजना के तहत के साथ खुदरा विक्रेता का लाभ, सदस्यता कार्ड जब दे रहा है तो छप्पन रुपया में बेचेगा, अगर सदस्यता कार्ड नहीं है सत्तर रुपया में बेचेगा। तो पूछा गया है तो उसका लाभ सदस्यता कार्ड के बिना के लाभ के कितने प्रतिशत है, तो वही हमने निकाला। इस तरह से आपके पच्चीस के पच्चीस सवाल कंप्लीट हुआ। उम्मीद करते हैं आप लोगों को समझ में आया होगा। अगर समझ में आया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और आने वाले वीडियो बहुत जल्द ही आपको इस चैनल पर सारे सोल्यूशन आपको अवेलेबल रहेगा। तब तक इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। वीडियो देखने के लिए आपको।